नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक नई डिज़ाइन और एक अजूबा जो आपने सब बहुत सी डिज़ाइनें देखेंगी चारपाई में और बोतल में भी, उसी के बारे में आज आपको बता रहा हूँ। एक नई डिज़ाइन आपको दिखा रहा हूँ और एक नया अजूबा भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप देखिए ये किस प्रकार से मैंने डाले हैं। और इसके अलावा भी मैं आपको और दिखाऊंगा। ये देखिए आप, अंदर से इसमें फूल डाले गए हैं। ये देखिए आप किस प्रकार से डाले हैं। ये ये पूरी बोतल है, एकदम साफ थी, इसमें कहीं भी टूट फूट नहीं है। और इसके अलावा भी मैं आपको और भी चीज़ दिखाऊंगा, लेकिन दिखाने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बेल का बटन दबाइए ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं। आपको एक और अजूबा मैं आपको दिखा रहा हूँ आज। ये देखिए, इसके अलावा मैं आपको दिखा रहा हूँ, वो भी देखिए आप। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ कि बोतल के अंदर देखो चारपाई किस प्रकार से बनाई जाती है। ये एक अजूबा है, किस प्रकार से आप बोतल में चारपाई डाल सकते हैं। आपने बहुत सी वीडियो भी देखी होंगी, लेकिन देखो आज आपको ये दिखाया गया कि बोतल के अंदर देखो डिजाइन भी है और ये चारपाई भी है। ये किस प्रकार से डाली गई है, ये एक हुनर है, तरीका होता है इसका भी, किस प्रकार से डलती है। और ये बोतल भी दोस्तों गारंटी हमारी है, ये कहीं से फूटी टूटी नहीं है। आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, कहीं भी आपको जोड़ नहीं मिलेगा इसमें, आप आराम से देख लीजिए। और भी मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके साथ साथ, देखो एक ये, आप देखिए इसकी डिजाइन भी मैंने बनाई है और ये किस प्रकार से अंदर डाली गई है ये भी आप देखिए। ये हुनर है, एक कला है, इसी कला के माध्यम से भी आप डाल सकते हैं इसको, ऐसे नहीं डल सकती है। और हर आदमी की बस की बात भी नहीं, ये हर आदमी ये डाल भी सकता है, दोनों से काम है। यदि कोशिश करें तो इसके अंदर डल भी बन भी सकती है, चारपाई डालकर आप बना भी सकते हैं और डाल भी सकते हैं, दोनों चीज़ें हैं दोस्तों। लेकिन ये हुनर और कला के अनुसार ही डलेगी। बहुत ही आसानी से आप देख, देख पा रहे हैं मैंने। और इससे पहले ही मैंने एक वीडियो में बताया था कि किस प्रकार से आप चारपाई है वो बोतल के अंदर डाल सकते हैं। यदि आपने वो वीडियो देख लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद। यदि नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके अलावा और भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखो ये भी है एक मेरे पास, ये तीन तीन बोतलें हैं। ये एक मैजिक है कि किस प्रकार से मैंने डाली है। और ये देखो कहीं से भी एक ये भी गारंटी हमारी कि बोतल कहीं से टूटी फूटी नहीं है। आपको मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं इसमें। ये देखिए आप दोनों तरफ से डिजाइन भी देखिए, और इसमें बाई पाई माई ये सभी चीज़ है, हर एक एक चीज़ के बारे में दिखाया गया है। आपको मैं दिखा देता हूँ कि देखो ये छोटी बोतल, इसमें देखो माई भी आप आसानी से देख सकते हैं किस प्रकार से है। और ये घुंडियों का पिलंग बनाए गए हैं, जो आप घुंडी भी इसमें देख सकते हैं बहुत ही आसानी से। वही घुंडियों का पिलंग बनाया गया है और इसमें फूल भी काटे गए हैं। इसी प्रकार आप ये भी देख लीजिए, ये भी घुंडियों का पिलंग है और इसमें फूल देख लिया आप। हमने एक उठाई, फिर तीन उठाई, फिर पांच उठाई, फिर तीन उठाकर हमने एक बीच में सेंटर में दबाई है, फिर पांच उठाई है, फिर तीन, फिर एक उठाई। इस प्रकार से फूल की डिजाइन मैंने बनाई है, बहुत ही आसानी से आप देख सकते हैं। और ये हुनर है, ये कला है, ये आप कर सकते हैं। और ये एक मैजिक है, ये भी देखो आप किस प्रकार से मैंने ये फूल इसमें डाले हैं। देखो आसानी से आप देख सकते हैं। देखो इस तरह प्लेन है ये, इसी तरफ इसमें डिजाइन दिखाई गई है। तो ये भी आप देख सकते हैं किस प्रकार। और ये हमने देखो ये भी इसमें, ये तो सिंपल है खैर, इसमें तो आप कर सकते हैं, लेकिन मेन टारगेट है दोस्तों मेरा यही कि आपको बोतल के अंदर चारपाई किस प्रकार से डाली जाती है। आप भी डालिए, कोशिश कीजिए और औरों को बताइए किस प्रकार से डाली जाती है। बहुत ही आसान है, इसमें थोड़ा बस आपको मैजिक की तरह एक मैजिक करना होगा कि इस पे प्रकार से डालनी है, वो किस प्रकार से डलेंगे वो आपको देखना है दोस्तों। मैं आपको सभी दोनों तरफ से डिज़ाइन दिखा देता हूँ। देखो ये दोनों तरफ से डिज़ाइन है, आप उल्टे सीधी करके सभी देख लीजिए आप। यही इसका मैजिक आज का टारगेट मेरा ये है कि आप चारपाई के अंदर चारपाई है वो बोतल में किस प्रकार फिट करेंगे। और इसके बारे में मैंने एक दो वीडियो पहले बनाई थी, तो वो भी आप आसानी से देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही मैं आपको बताऊंगा, ये दिखाया है। तो दोस्तों देख लीजिए आप, बहुत ही आसानी से ये मैंने मैजिक दिखाया आपको। तो आशा करता हूँ कि ये मेरा मैजिक आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर हाजिर हूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।